नमस्कार गुट्टी की पोटली यूट्टीब में आपका हार्तिक स्वागत है इसमें आप देख रहे हैं यूट्टीब पर गुट्टी की पोटली आज में आपके लिए लेटी सौक्स का बूट का एक बहुत ही सिंपल और सुन्दर डिजाइन लेकर आई हूँ इस डिजाइन में मैंने केवल सीधे फंदे और उल्टे फंदो का परियोग किया है किसी परकार का कोई डिजाइन नहीं डाला जिन लोगों को केवल सीधा और उल्टा बनाना आता हो वो भी इस जुराब को बना सकते हैं इस जुराब को बनाने में केवल 43 ग्राम उन का परियोग हुआ है एक जुराब में लगभग 21 या 22 ग्राम उन लगी है यह जुराब बनाने में बहुत असान है इस जुराब को हमने यहां से शुरू किया है यहां से शुरू करते हुए हमने इधर फंदे बढ़ाए है फिर उसके बाद हमने इसका नीचे का हिस्सा बनाया था फिर यहां से हमने फंदे उठाए इधर का हिस्सा बनाया फिर यहां से हमने सेंटर के नो फंदे लेकर यह हम जुराब को बनाना शुरू करते हैं। जुराब बनाने के लिए हम स्लाइम में केवल 16 फंदे डालेंगे। यह मैं आपके सामने गिन देती हूं। 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, और 2, 16 16 फंदे डालने के बाद हम पहले इसी तरह से बिलकुल सीधा सीधा बनाते हुए पहले एक स्लाइम कंप्लीट करेंगे फिर किनारा बनाएंगे फिर उसके उपर बनाएंगे तो पहले हम यह स्लाइम कंप्लीट कर लेते हैं। एक स्लाई बनाने के बाद साइड चींज करेंगे, पहला फंदा हम उल्टा उतार लेंगे, और धागा दूसरी तरफ करेंगे, चार फंदे हम, इसमें हम सारे फंदे सीधे बनाएंगे, हमारा किनारे का है, तो हम इसी तरीके से बनाते हुए, सारी स्लाई हम सीधी सीधी फिर से हम पहला फंदा उतार लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, इसी तरह से बनाते हुए हम छे स्लाई और बनाएंगे, यहां पर हमारी चार सरी बननी चाहिए, एक सरी बन गई है, दो स्लाई बनने पर एक सरी बनती है, एक बन गई है, छे स्लाई और डालेंगे, तो ह झाले हम यह बना लेते हैं यानि टोटल सलाई आपको आठ सीधी सीधी डालनी है तो पहले हम यह बना लेते हैं आठ चानल बनाने के बाद 4 सरी बन गई है एक दो तीन चार पहले की तरह पहला फंदवा उल्टा उतार लेंगे धागा दूसरी तरफ करेंगे और गिन के साथ फंदे बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे और साथ धागा अपनी और करेंगे और सारी के सारी सलाई हम सिधी सिधी बना देंगे इस और भी हमारे पास आठ फंदे हैं और इस और भी हमारे पास आठ हमने सीधे बनाए थे एक फंदा किनारे का था इधर भी हमारे पास साथ आठ फंदे हैं अब हम साइट चेंज करेंगे पहला फंदा हम हमीशा की तारा उल्टा उतार के धागा दूसरी तरफ करेंगे चार फंदे सीधे बनाएंगे एक दो तीन चार एक फंदा हमारा किनारे का पांच होगे धागा अपनी और करेंगे और साथ फंदे हम गिन के उल्टे बनाएंगे एक दो तीन ये हमारी मूरी इसे भी हम बनाएंगे चार पांच छे साथ धागा दूसरी तरफ करेंगे और पांच फंदे जो हमारे किनारे के हैं ये हम सीधे बनाएंगे और wrong side में हमेशा ही हमको 5 फंदे दोनों और से सीधे सीधे बनाने हैं अब फिर से धागा अपनी और करके पहले हम 4 फंदे किनारे के बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, ये हमारा border है तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी और करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी और करके सारी स्लाइच सीधे बनाएंगे और wrong side भी बना लेंगे wrong side बनाकर शुरू के 5 फंदे हमने सीधे बना लिये हैं फिर से 3 फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, धागा अपनी और करेंगे इस पर हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन धागा अपनी और करेंगे सारी सलाई हम सीधे बनाएंगे और रॉंग साइट भी बना लेंगे बॉर्डर के पांच फंदे बना लिये तीन फंदे हमने आगे के भी बना लिये हैं सीधे धागा अपने और करेंगे इस पर हम 5 फंदे सीधे बनाएंगे एक दो तीन चार पाँच धागा अपने और करेंगे सारी स्लाइस सीधी बना लेंगे और रॉंग साइट पर बना लेंगे देखिए चार बार यहाँ पर मोरी डालने के बाद एक, दो, तीन, चार चार बार हमने फंदे बढ़ा लिये हैं और इधर से हमने पाच फंदे बॉर्डर के सीधे सीधे बना लिये हैं पहले हम तीन फंदे डालकर फंदा बढ़ाते थे मोरी डालते थे अब हम 6 फंदे डाल कर फंदा बढ़ाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे धागा अपनी और करेंगे एक फंदा हम सीधा बनेंगे ये देखें ये फंदा हमारा बिल्कुल ये सीधा फंदा आ रहा है इसको लेना है एक फंदा सीधा धागा अपनी और करेंगे इधर भी हमारे पास छे फंदे हैं देखें बॉर्डर के बाद दो चार छे तो पहले हम इधर की सारी स्लाई सीधी बना ले और उल्टी साइड भी हम बना ले तो पहले हम ये बना लेते हैं कि सीधी साइड से बॉडर बनाकर हमने शेपंदे सीधे बना लिए हैं दो चार छे फिर से मोरी डालेंगे धागा अपनी और करेंगे तीन सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, धागा अपनी और करेंगे, ये स्लाइसी थी, और रॉंग साइट भी बना लेंगे, फिर उसके आप उपर पनाएंगे, 5 फंदे बॉर्डर के, और 6 फंदे सीधे बनाने के बाद, फिर से हम मोरी डालेंगे, और इस पार हम 5 फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, धागा अपनी ओर करेंगे, सारी स्लाई सीधी बनाएंगे, और उर्टे स्लाई भी बनाएंगे अब हम चोथी बार मोरी बढ़ाएंगे पहले हम ने इदर से 5 फंदे बॉर्डर के 6 फंदे सीधे धागा अपनी ओर करेंगे और इस बार हम 7 फंदे सीधे बनाएंगे पहले 1 फंदा था फिर 3 हुए फिर 5 हुए अब 7 फंदे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ धागा अपनी ओर करेंगे और सारी स्लाई हम सीधी बनादेंगे और उल्टी स्लाई भी हम बनालेंगे देखे हमने दो बार 4 फंदे बढ़ाए हैं एक, दो, तीन, चार, फिर दूसरे बार बढ़ाए एक, दो, तीन, चार जब हमने पहली बार फंदे बढ़ाए तो हमारे पास यहां पर तीन फंदे थे एक, दो, तीन, जब हमने दूसरी बार बढ़ाए तो हमारे पास छे फंदे थे एक दो तीन चार पांच छे अब हमको तीसरी बार बढ़ाने है जब हम तीसरी बार फंदे बढ़ाएंगे तो हमारे पास यहां साइड में दस फंदे होंगे छे फंदे मैंने बनाए है चार फंदे और बनाएंगे साथ, आठ, नो और एक दस दस फंदे बनाने के बाद धागा अपनी और करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे और सारी सलाई हम इसी तरिके से सीधी बनाएंगे और उटी बनाएंगे पहले हम ये बना लेते हैं अब फिर से हमने पांच फंदे सीधे बनाएं दस फंदे बीच के बनाएं फिर से हम एक फंदा बढ़ाएंगे धागा अपनी और करेंगे तो और तीन फंदे सीधे बनाएंगे एक दो तीन धागा अपनी और करेंगे सारी सलाई हम सीधी सीधी बनाएंगे हमने दो बार यहाँ पर फंदे बढ़ा लिए है, दो बार ओड़ बढ़ाएंगे, पहली बार सेंटर में एक फंदा है, दूसरी बार तीन हुए, तीसरी बार फंदे पांच होंगे, और चौती बार फंदे साथ हो जाएंगे, तो इसी तरह से बनाते हुए हम पहले यहाँ पर फंदे बढ़ा लेते हैं, फिर उसके उपर बढ़ाएंगे, चार बार हमने फंदा बढ़ा लिया है, मोरी डाली है यहां पर, एक, दो, तीन, चार, अब हमने फिर से पाच फंदे सीधे बनाए, दस फंदे हमने सेंटर के बनाए, और इस पार हम केवल आट फंदे गिन कर बना एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नोवे फंदे को हम सीधा उतार लेंगे, और इस फंदे के साथ इससे भी उतार लेंगे, दोनों फंदों को सीधा उतार लिया, पिछे से इस लाइल लाएंगे, और एक फंदा हम सीधा अबना देंगे, साइड चेंज करेंगे पहला फंदा पिना बुनना उतार लेंगे गिनकर साथ फंदे सीधे बनाएंगे एक उल्टे बनाएंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ फंदे बनाकर इस फंदे को वैसे यह हमारा नुवा फंदा है साथ फंदे हमने सीधे बनाएंगे एक फंदा हमने बिना बुनने उतारा था आठ और इन दोनों फंदों का हम एक फंदा उल्टा करेंगे साइड चेंज कर लेंगे एक फंदा बिना बुनने उतार लेंगे और साथ फंदे हम बिना बुने सीधे गिनेंगे, टोटल आठ हो जाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ आखर लिए फंदे को उतार लेंगे, सीधा, सीधा दो फंदे उतारेंगे, पीछे से स्लाइल लाएंगे और इस फंदे को फिर से देख लिजे, ये पीछे से स्लाइल लाएंगे ऐसे और एक फंदा सीधा बना लेंगे साइड चेंज करेंगे, एक फंदा पहला उतार लेंगे गिन कर साथ फंदे उल्टे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ इस फंदे को इसके साथ दो फंदो का एक फंदा उल्टा बनाएंगे इसी तरह से बनाते हुए हमको ये देखे, यहाँ पर हमारा सेंटर में फंदे कम होने शुरू हो गए है इसी तरह से एक, एक फंदा दोनों और से कम करते हुए हमको तब तक बनाना है जब तक ये सारे फंदे हमारे खतम नहीं हो जाते तो पहले हम ये कर लिते हैं दोनों और के हमने सारे फंदे बंद कर लिए हैं जब दोनों और के फंदे बंद हो जाएंगे तो हम यहां से एक एक करके फंदा उठाएंगे फंदा उठाने के लिए ये जो हमारे पास chain बन कर आई है ये देखें ये जो chain बनने हुई है इस और का wrong side का हम एक एक धागा लेंगे और उसको उल्टा उल्टा बनाते रहेंगे फिर से एक धागा लेंगे एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे इसी तरह से बनाते हुए हम सारे के सारे फंदे उठाएंगे और आप देखें इस और भी हमारे पास chain का एक हिस्सा रह जाएगा एक हिस्सा इधर आ जाएगा तो इसी तरह से उठाते हुए पहले हम सारे फंदे उठा लेते है फंदे उठाने बहुत असान है आपके सामने मैं उठा रहे हूँ तो पहले हम फंदे उठा लेते हैं जब हम सारे फंदे उठा लेंगे तो इधर से चीन जहां से शुरू होती है इसका भी हम एक धागा लेकर एक फंदा इसका भी बना लेंगे अब हम यहां से सारे फंदे सीथे सीथे बनाएंगे और बॉडर यहां पर भी हम एक फंदा पहले उल्टा उतार लेंगे धागा दूसरी तरफ करेंगे और सारे के सारे फंदे सीथी और से हमें हमेशा सारे फंदे सीथे बनाने है तो पहले हम ये फंदे बना लेते हैं, फिर हम इधर से भी फंदे उठाएंगे, जब हम इस और से फंदे उठाएंगे, तो हम दूसरी सलाई लगा लेंगे, या हमारे पास धागे वाली सलाई गले वाली होनी चाहिए, वरना हम यहाँ पर दो सलाई लगा लेंगे, उससे भी बन जाएगा तो पहले हम यह चलाई कम्प्लीट कर लेते हैं सारे फंदे सीधे बनाने के बाद अब हमको इधर से फंदे उठाने हैं इधर से फंदे उठाने के लिए हम जो रॉंग साइट की तरफ चीन है हमारी उस और का एक धागा उठाएंगे और एक फंदा उसका बना ल हमारा पहला धागा है यह हमारा पहला धागा है एक फंदा बना लेंगे फिर से हम इस और का एक फंदा उठाएंगे एक धागा लेंगे एक फंदा बना लेंगे यहां से हम दूसरी स्लाई लगाएंगे एक धागा लेंगे एक फंदा बनाएंगे फिर से एक धागा लेंगे एक फंदा बनाएंगे इसी तरह से एक एक धागा लेकर फंदा बनाते हुए हम जितने फंदे हमने उस और उठाए हैं उतने ही फंदे इस और उठाएंगे तो पहले हम फंदे उठा लेते हैं और दिल लेते हैं फिर उसके उपर बनाएंगे इस और भी हम चेन का एक धागा लेंगे और एक फंदा बना देंगे अब हम फंदे गिल देते हैं दोनों और से 17-17 फंदे हमने उठाए हैं अब हम यह हमारी रॉंग साइड है रॉंग साइड में हम शुरू के और आखिर के 5 फंदे सीधे बनाएंगे बॉर्डर बनाते हुए 4 फंदे सीधे 1, 2, 3, 4 एक फंदा हमारा किनारे का 5 और अब हमको उधर के भी 5 फंदे छोड़ कर सारी स्लाई उल्टी उल्टी बनानी है तो पहले हम यह बना लेते हैं यह हमने एक स्लाई बना ली है इधर से भी यह किनारा बिल्कुल बराबर आया है और इस और से भी किनारा बिल्कुल बराबर आया है जब आप यहां पर लगभग 10 स्लाई बना ले तो फिर यह एक ही स्लाई में आ जाएगा अब हमको एक स्लाई सीथी और एक स्लाई उल्टी बनाते हुए तब तक बनाना है जब तक हमारे पैर की लंबाई पूरी नहीं हो जाती तो इसमें लगभग 36 स्लाई आएंगी आप अपने पैर के अनुसार दो स्लाई आ कम या जादा भी कर सकते हैं तो पहले हम 36 स्लाई बना लेते हैं फिर उसके उपर बनाएंगे पहले हम यह बना लेते हैं यह देखिए हमने सारे स्लाई बना ली हैं यहां से काउंट करेंगे, तो यह 36 लाई है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सतारा, अठारा, अठारा का डबल, 36, एक चीज मेर से गलत बताएगी, हमने जो यहां पर फंदे उठाए थे, यहां पर यह मैंने 17 बता दिये थे, गलती से, यहां पर हमने 19 फंदे बढ़ाए, 19 फंदे इस और है, 19 फंदे हमारे पास इस और है, और सेंटर में हमारे पास 9 फंदे है, गलती के लिए माफिज आते हैं अब हम यहां से गिन कर पहले हम 19 फंदे बनाएंगे, पाच फंदे सीधे और बाकी की भी सीधे तो पहले हम 19 फंदे बना लेते हैं. 19 फंदे हमने बना ले हैं, मैं एक पर आपके सामने गिन देती हूं, 1,2,3,4,5,6,7,8,9,9,9,9,8,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9,9, यही फंदे नो फंदे थे यही फंदे थे यही फंदे हम उपर लेकर आए हैं, यहां पर पहले हम 8 फंदे सीधे बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 फंदे बनाने के पाद 9 फंदा हम सीधा उतार लेंगे, इथर से हमारा पहला फंदा भी सीधा उतार लेंगे, दोनों का एक फंदा हम जैसे हमने पहले फंदा बन किया था, एक फंदा सीधा उतार लेंगे, साइट अपनी और करेंगे, पहला फंदा भिना बनने उतार लेंगे, गिन कर 7 फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, अब हम इस फंदे को और इस फंदे को दोनों का एक अठा एक फंदा प्रादे, साइट चेंज करेंगे, पहला फंदा बिना बुने उतार लेंगे, साथ फंदे सीधे नाएगे, एक, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आखरे फंदे को इस फंदे के साथ, दो फंदे सीधे उतार कर, स्लाइट पीछे से लाएगे, और एक फंदा फिर से सीधा अबना लेंगे, साइट चेंज करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतार कर, साथ फंदे बनाएगे, एक, दो, तीन, तीन, चार, पांच, छे, साथ, इस फंदे को इसके साथ फिर से दो फंदों का एक फंदा करेंगे, इसी तरह से बनाते हुए, हम इसी तब तक बनाएंगे, जब तक हमारे पास यहाँ पर केवल साथ फंदे नहीं रह जाते, तब तक हम एक, एक फंदा करके कम करेंगे, तो पहले हम यह बना लेते हैं, साथ फंदे बनाएंगे, इस पर हम आखिर के दो फंदे नहीं बनाएंगे, इस पर छे फंदे बनाने हैं हमको, ये देखिए, ये दो फंदे छोड़कर दोनों फंदों को इकठा, बिना बुन्ने हम बस उतार लेंगे, आगे वाले फंदे को हम एक फंदा सीधा बनाएंगे, और ये दोनों फंदे चाहे इकठे, चाहे एके करके आप बलते, इस बार हमने एक फंदा इधर से कम किया है, एक बार इधर से कम किया है, अब हम इस और के भी दो फंदे इकठे बंद करेंगे, तो पहले हम इधर के दो फंदे छोड़ कर सेंटर के पाच फंदे बना लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच इन दोनों फंदों को हम आपस में पलट लेंगे इस फंदे को उतार कर इधर कर लेंगे पहले इस फंदे को उतार लेंगे और फिर इस फंदे को इसके उपर चड़ा देंगे अब हम को इन तीनों फंदों का एक फंदा बनाना है जी देखें और साइड चेंज करेंगे और इस पर हमको केवल नॉर्मली एक ही फंदा बन करना है एक, दो, तीन, चार, पाँच, यहां से हम एक फंदा बंद करेंगे, जैसे हमने हमीशा किया है, साइट चेंज करेंगे, इस पर भी हम एक ही फंदा बंद करेंगे, तो पहले हम एक फंदा बंद कर लेते हैं, फिर से साइट चेंज करेंगे, इस पर हम फिर से दो फंदो का, तीन फंदो का एक फंदा करेंगे, आखिर के दो फंदे नहीं बनाएंगे, दो फंदे छोड़ कर, दोनों को एक अठा उतार लेंगे, और इस फंदे को पहले बुन लेंगे, एक फंदा सीधा, दोनों फंदे उपर पलट देंगे, फिर से साइट चेंज करेंगे, इस पर भी दो फंदे रहने तक हम बनाएंगे, एक, दो, तीन, दो फंदे रह गए है इसको हम ऐसे पलट लेंगे पीछे से लेकर आए पलट लिया और इन तीनों फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे साइड चेंज करेंगे दिखिए फिर से हम इस पार एक ही फंदा बंद करेंगे दोनों और से तो पहले हम दोनों और से एक एक फंदा बंद कर लेते हैं साइड चेंज करेंगे एक, दो, तीन, एक फंदा बंद करेंगे फिर से इस पार हम एक एक फंदा फिर से बंद करेंगे एक, दो दोनों फंदों को उतार लेंगे और इस फंदे के साथ फिर से हम एक फंदा सिधा बना लेंगे तीनों फंदों का एक फंदा सिधा बना लिया साइड चेंज करेंगे केवल एक फंदा उल्टा बनाएंगे इन दोनों फंदों को हम पीछे से स्लाई लाकर ऐसे पलट लेंगे ऐसे भी कर सकते हो और पहले की तरह ऐसे भी आपस में चेंज कर सकते हो एक, दो और ये तीन, तीनों फंदों का इकठा हमको एक फंदा बनाना है फिर से केवल एक फंदा कम करेंगे साइड चेंज करेंगे एक फंदा बनाएंगे, दो फंदों का एकठा एक फंदा कर देंगे इन तोनों फंदों का एक फंदा करेंगे जैसे हमने पहले किये हैं और अब हम जब वापसी जाएंगे तो सारे फंदे हम बन कर देंगे एक फंदा बिना बुने उतार लिया हमने जैसे हम पहले करते थे एक फंदा उटा बनाया इसको पलट दिया इन दो फंदों का हम हमेशा एक फंदा करते हैं इन दोनों फंदों का एक फंदा किया इसको पलट देंगे और हमारा जो बूट है वो बनकर त्यार है धागा काट देते हैं ये देखिए इसे हम सुई से अंदर कर देंगे बूट बनकर त्यार है इसमें एड़ी बहुत सुंदर बनकर आती है पीछे का हिसा आप देखिए मैं आपको बूट पहन कर दिखाती हूँ ये देखिए बूट बनकर त्यार है बूट की शेप बहुत सुंदर बनकर आई है पीछे से हमारी एड़ी की शेप जो है बहुत सुंदर है और एड़ी अच्छी मुंची होने के कारण पैर से नीचे नहीं गिरती और इसमें नीचे की शेप भी बहुत सुन्दर बन कराती है इसमें पैर बहुत कमफर्टीबल रहता है और दोनों शूस की बिल्कुल एक जैसी शेप आई है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेर करें अगर बहुत अच्छा लगा हो, तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें गुड़े की पोटली में जर्दी ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहें गुड़े की पोटली, नमस्कार, धन्यवाद